तो ये छात्र हैं, चूतिया नहीं है जो उनके बहकावे में आ जाएंगे। छात्र लगातार आंदोलन रहे, ये तब तक आंदोलन चलेगा जब तक छात्रों के हित में कोई निर्णय नहीं आएगा।
ये जो आयोग काम कर रहा है भ्रष्टाचार के पैसे लेके अपना सब हर स्कूल कॉलेजों में पेपर अपना अपने आदमी को भरने के लिए ये सब कर रहे हैं ऐसे काम।
नमस्कार। इस समय प्रयागराज में प्रतियोगी छात्रों का प्रदर्शन शुरू है। कारण है कि पिछले दिनों जो परीक्षाएं हुई हैं उन परीक्षाओं में छात्र धांधली का आरोप लगा रहे हैं। धांधली ये कि परीक्षा से पहले ही पेपर लीक होना शुरू हो गया था और आज छात्र यहां पर डी एम ऑफिस में अपना ज्ञापन देने के लिए आए हुए हैं। आइए बात करते हैं छात्रों से और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसका कारण क्या है, ये छात्रों की क्या मांग है। आप लोग यहाँ पर आए हुए हैं, क्या मांग है छात्रों की? आज आप ज्ञापन देने के लिए आए हुए हैं, तो क्या क्या वजह है उस चीज की?
हम लोगों को सर ये मांग है कि R O R O और जितनी भी परीक्षाएं होती हैं पेपर लीक हो जाती हैं, पेपर होने से पहले ही पेपर टहलने लगते हैं सोशल मीडिया पे, उसका रीजन क्या है और उसको पकड़ के जो है उसको उसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए। और ये जो आयोग काम कर रहा है भ्रष्टाचार के पैसे लेके अपना सब हर स्कूल कॉलेजों में पेपर अपना अपने आदमी को भरने के लिए ये सब कर रहे हैं ऐसे काम।
तो एक बड़ा आरोप है और आरोप है आयोग पर कि आयोग के जो लोग हैं वो पैसा लेकर अपने आदमियों को भरने के लिए ऐसा करवा रहे हैं। आपका क्या कहना है?
मेरा कहना यह है, आ, मेरा नाम मानवानंद चौरसिया है और मैं इलाहाबाद उच्च न्यायालय में वकालत करता हूँ। मैं भी प्रतियोगी छात्र रहा हूँ, इस समय वर्दी में हूँ तो ये वकालत करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है। मैंने भी आर ओ की परीक्षा दी थी, मेरा सेंटर नैनी में था। मैं जिस क्लास में बैठा था उसके आगे वाली सीट में पहली परीक्षा पहली परीक्षा जो प्रथम पाली की थी उसका कॉपी पूरा ब्लैंक छोड़ा गया था मेरे द्वारा।
आपने पेपर दिया था तो प्रथम पाली का जो पेपर था उसमें पूरा ब्लैंक छोड़ा गया था।
सबसे आगे जो लड़का बैठा, मेरे पास रोल नंबर तक नोट है, मैंने रोल नंबर भी नोट किया था। क्लास में जो टीचर थे वो उनसे मैंने ये कहा कि ये कॉपी ब्लैंक क्यों है, तो उन्होंने कहा कि पता नहीं क्यों ब्लैंक है। तो मैंने रोल नंबर नोट किया, मैंने कहा ठीक है। तो मैं उस समय तीन स्टूडेंट उसमें हम लोगों ने नंबर एक्सचेंज किया था कि कभी कुछ होता है तो हम लोग उसमें कार्रवाई के लिए हम लोग एविडेंस देंगे। उसके बाद जो द्वितीय पाली की परीक्षा होती है तो क्लास में जो पर्यवेक्षक नियुक्त थे वो आते हैं, उस लड़के को वार्निंग देते हैं, कहते हैं कि ये क्या कर रहे हो, परीक्षा इस तरीके से नहीं दी जाती है, आप कुछ भी करिए लेकिन ब्लैंक मत छोड़िए। उसके बाद दूसरी पाली में जब परीक्षा दे के मैं निकलता हूँ तो मैंने देखा कि उस लड़के ने दस से पंद्रह क्वेश्चन, हिंदी का पेपर था दूसरी पाली का, दस से पंद्रह क्वेश्चन मात्र उसने किया था।
तो ये सीधा सीधा दर्शाता है कि कहीं ना कहीं से उसका जो है पैसे के लेन देन से उसकी वो सीट बिकी हुई है।
तो सीधा सा आरोप छात्रों का ये है कि पैसे का लेन देन होता है और पैसों के लेन देन से ये जो भर्तियां हैं कहीं ना कहीं इसमें धांधली की जाती है।
मैं आपको रोल नंबर तक उपलब्ध करा सकता हूँ, मैं अपने बुकलेट में रोल नंबर नोट करके रखा हूँ और उन छात्रों का भी नाम और मोबाइल नंबर नोट करके रखा हूँ जिनके सामने हम लोगों ने ये सब देखा था।
आज आप यहाँ पर आए हैं तो यहाँ पर आने का उद्देश्य क्या है?
यहाँ पे आने का उद्देश्य मेरा है कि ये जो तमाम प्रतियोगी छात्र यहाँ तैयारी कर रहे हैं उनके साथ गलत ना हो, निष्पक्ष और मतलब कि सुचारू रूप से परीक्षा होनी चाहिए। किसी भी प्रतियोगी छात्र और उसके घर परिवार की जो मतलब कि एक तरीके का जो लालसा होती है कि उसका बच्चा पढ़ के जाके परीक्षा देगा, अधिकारी बनेगा, उसका सीना चौड़ा करेगा, इस तरीके से काम जो है अगर सरकार करेगी तो निष्पक्षता खत्म हो जाएगी ना।
तो प्रतियोगी छात्रों के साथ कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए और निष्पक्षता के साथ जो भी काम हो वो होना चाहिए। आप यहाँ पर आए हैं, आपका क्या कहना है?
देखिए, मेरा मांग ये है कि जब सूरज पाटिल चिराग छात्र नेता इलाहाबाद विश्वविद्यालय, मेरी मांग ये है कि जब से R O A R O और यू पी परीक्षा लीक हुआ है तब से निरंतर लगातार छात्र आंदोलन पे हैं।
आपका नाम? जी।
और ये भारत का उत्तर प्रदेश का दुर्भाग्य है कि पूरा नौजवान आज सड़क उतरने को मजबूर है, लेकिन परंतु ये सरकार इतनी गूंगी बहरी हो चुकी है, अभी तक छात्रों के हित में कोई निर्णय नहीं लिया है।
अच्छा, अभी आ, कल आ, योगी आदित्यनाथ का एक बयान वायरल हो रहा था कि उसमें उन्होंने कहा है कि जो यूपीपी का पेपर लीक होने की बात सामने आ रही है उस पर कार्यवाही होगी और अगर ऐसा कुछ होता है तो पेपर रद्द किया जाएगा, छात्रों से दोबारा फीस नहीं ली जाएगी और साथ ही साथ उनके आवागमन की सुविधा भी दी जाएगी।
जो जो वीडियो उनको वायरल हो रहा है भैया, जो वीडियो वायरल हो रहा है वो अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस का है।
वो वीडियो पुराना है, वो वीडियो बाहर, हाँ हाँ
एक बार टेट की परीक्षा वायरल थी, उस उसी वीडियो को पुराना भाजपाई लोग फिर से कवर कर रहे हैं और ऐसा कुछ है नहीं। ये सोच रहे हैं कि ये छात्र एक एक शांत हो जाए, हम अपना काम कर लीजिए। तो ये छात्र हैं, चूतिया नहीं है जो उनके बहकावे में आ जाएंगे। छात्र लगातार आंदोलन रहे, ये तब तक आंदोलन चले जब तक छात्रों के हित में कोई निर्णय नहीं आएगा। अगर ये निर्णय नहीं लेते हैं तो एक एक युवा सड़क पर आने को मजबूर होगा।
तो कहना यह है कि छात्र जब तक निर्णय नहीं होता है तब तक छात्र शांत नहीं बैठेंगे और एक एक छात्र जो है, एक एक युवा जो है वो सड़कों पर आएगा।
सरकार ये जानती है कि आर ओ और ए आर ओ और उत्तर प्रदेश पुलिस की परीक्षा निश्चित तौर पे इसमें धांधली हुई है, परीक्षा लीक हुई है और सरकार अपनी नाकामी को छुपाने के लिए ये मतलब कि चोचलेबाजी कर रही है।
तो सरकार नाकामी को छुपाने के लिए चोचलेबाजी कर रही है, ऐसा छात्रों का कहना। आइए बात करते हैं कुछ और छात्रों से और जानते हैं कि आखिर इसकी सच्चाई क्या है।
उसके बाद फिर हम आपको आपके माध्यम से आ, हम आदरणीय राष्ट्र, राष्ट्रपति जी को जो है हम चाहते हैं कि हमारा ज्ञापन आप सौंपें। सेवा में महामहिम राष्ट्रपति जी भारत। विषय उत्तर प्रदेश में प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक के संबंध में। महोदया, आपको अवगत कराना है कि पिछले कुछ वर्षों से उत्तर प्रदेश में छात्रों के लिए आयोजित प्रतियोगी परीक्षाओं में डेढ़ दर्जन से ज़्यादा पेपर लीक होने की घटनाएं प्रकाश में आ चुकी हैं। पिछले दिनों आयोजित समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी व पुलिस भर्ती परीक्षा में परीक्षा शुरू होने से पहले पेपर सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगा था, जिससे ये दर्शाता है कि सरकार छात्रों के भविष्य से लगातार खिलवाड़ कर रही है। महोदया, गांव गरीब मजदूर किसान का बच्चा विपरीत परिस्थितियों में किसी तरह अपने घर से दूर रहकर परीक्षा की तैयारी कर प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेता है, जबकि सरकार की नाकामी की वजह से परीक्षा शुरू होने से पहले ही पेपर लीक हो जाता है, जो कि अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। महोदया, नौजवान इसमें बहुत निराश, हताश और तनाव में है। छोटी बड़ी परीक्षाओं को देने के बाद वे अवसाद में जाकर गलत कदम उठाने के लिए मजबूर है। पिछले एक साल के भीतर प्रयागराज शहर में सैकड़ों छात्र आत्महत्या कर चुके हैं। इस तरह पूरे प्रदेश के युवा हताश और निराश है और प्रदेश में लगातार युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। महोदया, आपसे सादर अनुरोध है कि छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए मामले का संज्ञान लेकर प्रभावी कदम उठाने की कृपा करें, जिससे कि छात्रों का भविष्य सुनिश्चित हो सके। सर, हमें उम्मीद है कि आप हम लोग के इस ज्ञापन को राष्ट्रपति महामहिम जी के पास आप पहुंचाने का काम करेंगे। हम छात्रों के भविष्य को जो है बचाने का काम करेंगे। हम छात्र एक उम्मीद के साथ आपके पास आए हैं, क्योंकि आज आप जिस ओहदे पे हैं वो आप अच्छी शिक्षा ग्रहण करके एक बड़ी परीक्षा को जो है आपने पास किया है, तब जाके आप हैं। तो हम छात्र भी चाहते हैं कि भविष्य में हम लोग आपकी जगह पे आए और इससे एक बड़े भाई से छोटे भाई अनुरोध करते हैं कि आप हम, हमारी मांगों को ऊपर तक पहुंचाएं।
फोटो लीजिए, फोटो। ठीक है।
ठीक एक हम ठीक है, हाँ ठीक।